तो चलो इस वाले प्रॉब्लम में देखो प्यारे बच्चों, इसमें क्या कर रहे हैं कि find the acceleration due to gravity at a depth 640 metre, आ, मतलब इतने धरती से नीचे इतने माइंस में मैंने चला जाऊँ, इतना डेप्थ है, तो वहाँ पे जी की वैल्यू कितनी होगी। सरफेस पे आपको 9.8 लेना है, रेडियस इतना लेना है, मतलब ये हम लोगों का अर्थ है, ये बेसिकली देखो ये है अर्थ। तो अगर ये हमारा अर्थ है बेसिकली, तुम देखोगे यहाँ से तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है बच्चों, आसान है, इसको बड़े आराम से आप कर सकते हो। बट थोड़ा सा आपको डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, ज़्यादा दिक्कत वाली परेशानी वाली बात नहीं है। तो ये अर्थ है, तो अर्थ के डेप्थ में चले जाओ यहाँ से कुछ सरफेस से, सरफेस पे ये जो सरफेस है इस पे जी की वैल्यू मुझे 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेना है। अब ये अर्थ का सेंटर है और ये मैं डेप्थ नीचे आ गया हूँ, तो ये जो डेप्थ है दिस डेप्थ इज डी, और इस डी की वैल्यू ये कह रहे हैं 640 मीटर है। तो जो सरफेस पे यहाँ पर जी की वैल्यू जी थी, तो यहाँ पर जी की जो वैल्यू है वो जी डैश हो गई इस पॉइंट पर डेप्थ पे। तो इस जी डैश का डायरेक्ट फार्मूला है, आई होप कि सबको फार्मूला ये याद होगा। तो जी डैश की जो वैल्यू होती है वो जी और 1 माइनस डी ओवर आर होता है, ठीक है। तो इसको अगर डायरेक्ट लगा दोगे तो ये प्रॉब्लम एक लाइन में अपने आप सॉल्व हो जाएगा, मतलब सॉल्व करना पड़ेगा। तो जी डैश की वैल्यू जी 9.8 और 1 माइनस 1 माइनस डी की वैल्यू 640 मीटर ले लो और रेडियस आपको six hundred, six thousand four hundred metre kilometre है, तो मीटर में 10 की पावर, अ, 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये मीटर में आ गया। तो अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 9.8 और देखो 1 माइनस सिक्सटी फोर ने 64 को काट दिया तो ये आ जाएगा 1 माइनस 10 की पावर माइनस फोर यार, ठीक है ना। और एक जीरो ने एक जीरो को काट दिया, 10 की पावर माइनस फोर। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो जी डैश की वैल्यू आ जाएगी 9.7, अ, नाइन नाइन ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाएगा, जो कि बहुत कम डिक्रीज हुआ पर हुआ है यार, 9.8 तो वही था, तो हाइट डेप्थ भी तो कम है। तो this is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा।